प्रिया पटेल हां कमेंट आ रहा ठीक है सुर्जीत कुमार सबका कमेंट आ रहा है वह यह सभी बच्चे अपने वाट्साप स्टेटस में कलास की लिंक को लगा दीजिए जैसे तुम प्यार मोहबत वाले नगमें लगाते हो न वसे इसको भी लगा दो कुछ बच्चों को फा से करो हंड्रےड पूरा करो और चाहिब करो नहीं करो इन नहीं को पूरा करो ना थोड़े से और बच्चे हैं जो बच्चे नहीं सेयर की हैं फटा-फट सेयर कर दें सेशन को लाइक कर दें बस हम सुरू करें हमें थोड़ा साउक लगी है कि हम खड़े हो के हैं भासर दें भासर तो हमारे माननी परदानमंत्री जी देते हैं पिछले साथ साल से दे र बहुत बहुत कुछ लगता लें चलो तो भाईों और बहनों कहके हम नहीं बोलने वाले हैं कि समझ रहो ना जो बच्चे सेर करने गए हैं वह आई रहे होंगे जैसे आएंगे वैसे पूरा हो जाएगी संख्या मुझे पता है कि तुबं कमेंट आरा बच्चा रभी राज बोलने एंसीदी पर पढ़ाओ अच्छा लगता बेटा अच्छा तो बहुत कुछ लगता जिंदगी में जो अच्छा लगता है जरूरी नहीं हो हमारे लिए अच्छा ही हो इसलिए जो अच्छा लगे उससे दूर रहो हम इंतजार कर रहें किसी के आने का कि हंड्रेड लाइब हो जाए तो शुरू करें अगर तुम्हें पढ़ना है तो फटा फट सेर कर दो हम इंतजार कर रहें किसी के आने का कि हंड्रेड लाइब हो जाए तो शुरू करें जल्दी से शेयर करो सभी बच्चे अपने वाटसअप ग्रूप में हर जगा सेयर करो फटा फट जिनका वीडियो नहीं चल रहा है इस दी गई लिंक पर किलिक करें तुरंट चलेगा जिनका वीडियो नहीं चल रहा है उनको देखो मैं लिंक बेज़े देता हूं जो आ गए हैं वो नहीं जाएंगे सिर्फ सेयर करने जाएंगे बस तुरंट आएंगे अब हम एक मिनट और रुकने वाले हैं क्लास शुरू हो रही टाइम हो चुका है बच्चा क्योंकि दस मिनट लगता है लोगों को नोटिफिकेशन मिलने में कुप दबा के सेयर करो फटाफट कुल बिंदर कौर देखो मैंने लिंक भेज़ दिया है अगर आपका नहीं चल रहा था तो देखो आपका चलेगा आजया चौधरी सिवं चलो बच्चा फिर शुरू किया जाए बच्चे लगभग जुड़ गये हैं पूरा हो गये हैं बाई जो बात चीत करेंगे पहले समझ लें उन्हें बलाक कर देंगे बिना कुछ बोले इतली अगर तुमें पढ़ना है तो ठीक है अगर किसी जुगा पूजल कैसी हो पूजा तुम कैसी हो तो हम लाते लात हमारेंगे जान लोगर इसा किया तो समझ रहे हो ना थोड़ा से बुरा लग रहा होगा सुनके लेकिन तुम समझ रहे हो चलो तो बच्चे जुड़ गये हैं फिर शुरू करते हैं आज की क्लास गुड़ इबनिंग इस्टुड़ेंट्स कैसे हैं आप सभी मैं राज कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने फरिवार PVR स्टड़ी में तो बच्चों कलास नाइन थी की आपकी मैथमेटिक्स की लाइप चल रही थी जिसमें आप लोगों ने अभी तक 5 कलासे पढ़ लिया है और चाटवी कलास आज आप पढ़ेंगे चाटवी कलास में हम पढ़ेंगे इकसरसाइज नंबर कौन सा? 1.3, कुश्चन नंबर 7 थिक है? अगर आपके पास NCRT किताब है तो चाहे आप CBSC बोर्ड के हैं, UP वोर्ड है, विहार बोर्ड, MP बोर्ड, राजस्थान बोर्ड, हरियाना बोर्ड, केरल करनाटक, कोई भी आपका बोर्ड है, कहीं से भी आप ह यह आपकी किताब में है अगर आपकी कोई राज जी की NCRT नहीं है तो आप में यह कुश्चन होगा लेकिन थोड़ा सा आपका चैप्टर या फिर आपका एक्सरसाइज आगे पीछे हो सकता है लेकिन यह है आपकी किताब में कहीं न कहीं इस लिए समझना है सब को पढ़ना ह विए हम हम नावसानी अनावरती हैं इनको हम इंगलिस में भी बताएंगे हमें क्या करना है थ्री ऐसे नंबर रिटन करना है सांब्र इसनके डेसिमल टीसल हो समझे हो लोगत अच्छे से पढ़ाया था तब तो तुमको काजल यादा रही थी है है तो कहां से आएगा चलो देखो समझो मानोच सिंग आरा समझ में न बच्चा तो अगर हम अंडरूट 2 इसके दसमलों परसार की बात करें तो हम को भी पता है तुमको भी पता है 1.414 ऐसे सम्थिंग होता डाट डाट यह खतम नहीं होता है बोलो खतम होता है क्या ना तो खतम होता ना यह रिपीट होता है मैंने बहुत पहले पढ़ाया अगर तुमने पढ़ा होगा तो तुम्हें मालूम है नहीं पढ़ाया तो भगवान जाने यह छटवी कलास है अगर आपने इसके पहले की पांच कलास नहीं देखा है तो आप देखो डिस्क्रेप्शन में आपको लिंक मिल सकती है आप उस पां कर डेंगे तुम को नहीं वालू हमारे बड़े नालायक लड़के हैं वहर समय फोन करते हैं तो अगर हम अंडरूट थीन की बात करें तो इसका क्या होता है थ्री-Point क्या होता है वन फोर वन संवर्न होता है ना वन फोर वन संवर्निंग फाइब नाइन ऐसे कुछ होता है आ बहुत बड़ी महामारी है, कोरोना की दादी है ना तो रिपीट होगा ना खतम होगा पाई कमान आप सभी जानते हो पाई कमान कितना बोलते हैं अरे ये पाई ये कमान है दादा जो मैंने यहां रखा है 3.14159 ये पाई वाला ही है इसका वाला देखो अभी हम इसको आपको निकाल के दिखा देंगे अभी कहोगे ये पता नहीं कहां से लिख दे रहे हैं देख देख लिख रहे हैं बिना देखे लिख रहे हैं आप कन्फ्यूज होगे ना अब भी मैं आपको इसको निकाल की दिखाऊंगा कैसे आता है देखो ध्यान दो यह वन पॉइंट से बन सम्थिंग आता है देखो यह यह आता कैसे है मैं बताओं इसके बारे में क्या है समझो इधर साइड में पेटा पावन यादो पढ़ लो तो अच्छी बात है इमानसु बर्मा ठीक है गुड इबनिंग देखो समझो पच्छों जैसे अगर मैं आपसे पूँछूं कि चार कवर गमूल क्या होगा तब तुम लपाक से बता दोगे कि गुरुजी दूई होगा अगर मैं तुम से पूँछूं कि पचीस कवर गमूल क्या होगा तो ललू लाल बता देंगे पांच होगा लेकिन अगर मैं तुमसे पूछ हूँ कि भाईया दूइकावर के मूल कितना होगा तो तुम लटक जाओगे जुरा अनाम जाईसे तो पिर तुम्हारे मूँजे आवाद नहीं निकलेगी काओगे दूइकाओगा हम इसका तो होता ही नहीं है होता है इसका दसमलों में होगा आप सीधा फीधा इसका नहीं निकाल पाओगे तो इसकी लंबी विभाजन वाली जो है वो क्या करेंगे हम किरिया करेंगे देखो जो बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं इधर उदर का न उनको हम तुरंत भी बलाक करवा रहे हैं फिर उनका कमेंट नहीं आएगा बेटा इसलिए अगर पढ़ने आयो तो पढ़ लो पवन कुमार पढ़ लो हिंदी इंगलिस सब में बता रहे हैं बच्चा पढ़ना है तो पढ़ लो नहीं पढ़ना है तो जाओ कहीं कुछ और करो चलो समझो तो देखो दो का जो हम यहां पर वर्गमूल निकालते हैं बच्चों वो कैसे करते हैं कुछ ऐसे करते हैं हां पर समझो हमें क्या करना है दो का वर्गमूल निकालना है तो इसको कहा लिखेंगे भाईया यह लिखेंगे न क्या है यह दो तस हमलों के बाद कितने तक कितने अंक तक निकालना है बार बार जीरो जीरो किरके इनके užरग्मूल भी बतादेता हूं अब ध्यान से देखो, यह ऐसा मंतर है जिसमें सब कबर हो जाएगा, मतलब जो नंबर पूर्डवर्ग है उनका तो आएगा ही, जो पूर्डवर्ग नहीं है उनका भी आजाएगा, समझो, नंबर है दो, यहाँ पर दसमलो लगा के हमें जितने अंक तक निकालना है, देखो दो जोड़ा हो गया, तीन जोड़ा हो गया, चार जोड़ा हो गया, चलो पांच जोड़ा मैं पांच अंक तक निकालूँगा, आप देखोगे पांच अंक में भी यह खतम नहीं होने वाला है, मैं कैमरा आपका थोड़ा इधर, मतलब साइट दिखा देता हूँ, थोड़ा लेकिन आता कैसे मैं आपको यह दिखाने वाला हूं आप देखो कि कख्छा 9 या 10 में पेपर तक में दिया रहता है लेकिन आता कैसे कहां से निकलता पैदा कहां से होता है वह दिखा रहा हूं तुमें चलो अब इसमें कितनी बार जाएगा यह वन में वन बार जाएगा यहां पर ध्यान देना थोड़ा सा यहां एक आपको कंसेट सीखना बच्चा कि अगर हम वन बार भाग ले जाएंगे तो हम यहां भी वन लिखेंगे ऊपर भी वन लिखेंगे ठीक है यह इसकी खासियत है लेकिन इसके नीचे भी वन लिखेंगे और यह पर एक ठी लंबा फ़लाइन खीचेंगे कुश होना इतने में समझ में आ रहा है न बच्चा देखो अब यहां पर भी क्या करेंगे हम वन ही लिखेंगे लेकिन वन यहां पर कहां से आया यह इसका आपस में गुड़ा होता है और यह जूड़ता है लेकिन एक बात ध्यान रहे इसको जोड़ने पर जो आएगा यहा बची रहनी चाहिए समझ रहे हो कि नहीं सबी देखो अब आगे चलो तो बच्चों ये तो हो गया अब हमें दसमलों के बाद वाला जोड़ा उतारना है क्योंकि दो का भाग अब उन में जाएगा नहीं तो हम उदर से दो जोड़ा उतारेंगे मतलब एक जोड़ा उतारेंगे जीरो वाला ना बच्चा ठीक है अब ये है दो ये है सो अब अगर आप तुम से पूछें कि बच्चा दो से सो में भाग कितनी बार जाएगा अब बताता क्यों नहीं इतना देर फे किया जारा सबस्क्राइब करो सबस्क्राइब करो लिख रहा है यार एकस गेमिंग बेटा तुम्हारी जिंदेगी बीना एक गेम बन जाएगी तुमको लोग खेलेंगे इसे लुड़का-लुड़का के समझ रहो न यह तो पढ़ लो पढ़ लो नहीं कुछ नहीं मिलने वा हो जहां जाओगे ठोकरे खाओगे लाइफ टाइम इसलिए पढ़ लो पढ़ लो हाल तु कमेंट करने वाले पढ़ लो चलो देखो कि एम जी के लिए हम जी के बेटा तुमको तुम तुरंत बलाग कर देंगे भी निकल लो यहां भाग लो चलो अब समझो कितनी बार जाएगा मैंने पूछा कोई नालायक नहीं बताया लगें है चैटिंग करने में लाइप लिए इसलिए तिनके चुनना करता है अंब लाइभ करो लाइफ करो तो jeting करें बस इनकी जिन्दगी उसी मैं है उतने जिन्दगी है नाइंध में अभी कछा दस में इनको सब मालूम है जिन्दगी में अफली मज़ा क्या है पड़ाई उड़ाई से कोई मतलब नहीं समझो इदर तो बच्चा क्या किया मैंने दसमलो के बाद का एक जोड़ा यहां उतारा तो उपर क्या किया दसमलो भी बढ़ाया नीचे क्या किया एक जोड़ा उतारा अब कुछ बच्चे बोलने पचास आएगा वो तो ठीक है जब सीधा सीधा भाग करते तो पचास आता अब यहां जाएंगे तो ऊपर भी एक लिखेंगे यहां भी एक लिखेंगे देखो समझो यहां भी एक लिखेंगे और इसका ऐसे गुड़ा होता है यह समझते चलो तो एक बार ले जाने का मतलब है बच्चा यह कैसा आएगा दूई बार ले जाने का मतलब क्या पता है देखो बच्चा अगर दूई बार ले जाएंगे तो इसे बनेगा यह इसे बनेगा अगर तीन बार ले जाएंगे तो तीन बार ले जाने का मतलब यह इसे बने तो पच्चा जाएगा कितनी बार भाया कितनी बार जाएगा चार बार जाएगा लल्लू समझ लो प्यार से यह है भाग विधी से वर्गमूल इसमें तुम्हें पढ़ा रहे हैं कि रूट दूई कमान जो 1.414 रटे हो यह तुम्हें मिलता कहां से आता कहां से मैं वो निकाल रहा हूँ ठीक है समझ लो देखो तो इस तरह से अगर हम बात करें तो अनुभो के आधार पे आप कर लोगे बच्चा यह फोर बार जाएगा कितनी बार जाएगा चार बार मनोच जीवम कुसवा हाँ बहुत अच्छे बाई सीवम जी बेरी कुट चलिए तो कितनी बार जाएगा यह चार बार जाएगा तो बच्चों चार चुका सोला चार दुना आठ एक नौ गटाने पर भी चार आएगा यह इधर जुड जायागा चार चार आठ इधर थोड़ा दूर में लिखना याद रखना जोड़के यह नहीं गई सटाइद दिवाल में नहीं जगर अने देना चार चार आठ और यह दुई तो बच्चा अगर यह चार बार गया तो उपर खुपढ़िया पर भी चार लिखना है क्योंकि वही तो आपूट निकाल रहा ना वही तो काम का होगा ना आगे समझो देखो कलास को पूरा देखो अगर गड़ित पढ़ना है तो बच्चा जाना नहीं छोड़के यहां पर कोई नहीं दमेली दुलान नहीं आई गया है जहां के लिए चल दिए पढ़ रहे हो ना पूरा कलास देखो मजा आएगा समझ में आएगा महलो एक बार नहीं आया मैं फिर बताऊंगा आएगा पढ़ना है तब हाँ चलो तो बच्चो यहां पर 28 हो गया यह 4 हो गया अभी तो उपर हमारे 00 के कईयो जोड़े बचे है ना कईयो बचे है ना देखो यह एक जोड़ा मैंने उतार लिया था दूसरा जोड़ा उतार लो उपर से क्या करोगे दूसरा जोड़ा उतार लो तो बच्चा दूसरा जोड़ कितनी बार जाएगा रेनू कितनी बार जाएगा बताओ इसलिए तो मैंने 15 सिकेंड होल्ड किया ना कि तुम लोग सेटिंग ना कर पाओ 15 सिकेंड में बीच में कई लोग के और कमेंट आजाएंगे तुम लोग का आएगा इसे बनता दूए दूना चार दूए अठे सोला दूए दूना चार एक पांच 564 हो जाता यह तो भाईया बाप से बड़ा बेटवा हो जाता यह अन्याय हो जाता नर्थ हो जाता यानि दूए बार नहीं जाएगा यहां पर भाग अलग तरह की जाती है अगर आप पढ़े हो तो जाओ यहां पर कभी दाल गलने वाली है अगर दूए बार ले गए न तो दाल गलेगी नहीं गड़बड़ा जाएगी तो वन बार जाएगा यह तो 281 आएगा ऊपर वन जाएगा तो तुम्हें इतना तो समझ में आ गया कि 1.41 यह कैसे आता इसमें अब इसको घटा लो और बगल में जो जगा है वहाँ पर करें क्या देखो यार अब तो इसमें जगा ही नहीं है थोड़ा मुझे जगा करनी पड़ेगी सकेते में समधियान करना पड़ेगा नीचे दिखाऊंगा चाहे तुम मेरा कुछ अलगए चीज देख लो यहाँ पर जो पिक्रेट चीज़े यह आठ हो जाएगा यह दो हो जाएगा पक्चा इनको घटालो कितना आएक भाईया बहुत अच्छे बाई चिराग बेरी गूड अच्छे आपको थोड़ा कम दिखरा आओगा मैं ठोड़ा कैमरा नीचे करके इसको आपको पूरा पर खरवा दूंगा आप मुझे बताओ यह कितना बार जाएगा बही हां इसको यहाँ पर समझो यहां पर काम करेंगे वो क्या है एक काम करेंगे उपर का देखो मैंने एक जोड़ा उतारा था यहां पे एक यहां पे दो जोड़ा मैंने उतार लिया है दो जोड़ा मैंने उतार लिया है तो जो जो मैंने उतार लिया उसको चिन्धित कर देंगे यह मैंने उतार लिया यह उतार लिया अब हम उपर से तीसरा जोड़ा जीरो नीचे उतारेंगे तीसरा जोड़ा नीचे उतारेंगे तो ये जोड़ा मैंने क्या किया नीचे उतार लिए अच्छा अगर मैं ना उतारता वो जोड़ा तब क्या होता ना उतारता तो क्या होता वह यह ना उतारता तो यह 282 जो है अगर वन टाइम ले जाता न तो 2831 हो जाता कितना हो जाता 2831 बहुत जादा हो जाता अब कितनी बार जाएगा सोचो जरा इसको थोड़ा पास में लिख जाए दो चार बता रहे हैं और को UPANyou learn को जाएगा अब मैं नहीं बताऊ गा क्यूं सु हाज़से नहीं रही हो चार बार जाएगा तो यह 4 जो सो लग six Яुसिल यह एक चार दूना आठेक नौ चार अथैबदे इस हासिल तीन और दूना आट तीन ग्यारा यह इतना हो जायागा घटा लो इसको तो रब बताओ असमें से छे गया चार नों में से नौ गया जीरो आठ में से दो गया छे पस हो गया 604 आया बच्चा इनको जोड़ लो चार चार आठ पुड़ा इदर जगा छोड़के लिखेंगे और ये दो ये आठ और ये दो इतने में किसी को कोई दिक्कत नहीं न बच्चा तो भाईया जो मैं चार बार ले गया था ये चार उपर भी तो लिखा जाएगा गुअ देखो तुम्हें कुछ समझ हो मज में आ तरह कि नहीं ये बेटा अंडर रूट 2 कमान निकाल रहा हूँ मैं कैसे होता दस अमलों में ये इतनी जो यहां पर जाई हो रही इसलिए हो रही जो तुम्हें याद करवा जाता न इदर याद कर ले रूट दो कमान 1.414 होता है याद कर ले अच्छे किताब मों मिल जाता है ना लेकिन आता कैसे है इसी में से जनम लेता है वो याद कर लो यहाँ से मतलब समझ लो तो अब कितनी बार जाएगा भाई और ले जाए कि नहीं तसमलों के बाद मैंने तीन अंक तक तो ले गए लेकिन एक अंक हम और ले जाएंगे इतिहास रचना है चलो उपर से एक जोड़ा और उतार लो अब बताओ यह कितनी बार जाएगा कोई सोच के बताए मुझे कितनी बार जाएगा भाई राहुल पांडे चलो बताओ कितनी बार जाएगा विजय मिस्रा अच्छा देखो यह कितना है यह कितना है 2828 अगर हम वन बार ले जाएंगे तो 28281 आएगा एक बार ले जाने पर 28281 आएगा एक बार ले जाने का मतलब ऐसा इस्ट्रेक्चर बनेगा लेकिन यह 28,000 के लगभग आएगा वो 60,000 है तो फिर क्यों ना हम दो बार ट्राई करें क्योंकि वन टाईम में बहुत कमा आ रहा है तो दो बार अगर हम ले जाएंगे देखो बच्चा दो बच्चा दो बार ले जाने पर यह 56,564 हा रहा है मतलब सही सेटिंग हो रही है तो यह दो बार जाएगा तो दो बार जाएगा 55,564 हाएगा बच्चा यहां पे तुम दो लिखोगे यहां पे दो लिखोगे नीचे बहुत ओबर हो रहा है न यहां से एक बात आपको और समझ में आई होगी कि अभी इनको घटाओगे फिर कुछ आएगा फिर कुछ आएगा मतलब यह कभी खतम नह जाई आए ना सरकारी नोकरी चाहिए बस मैं पर आपक जैएगा लड़की की सादियों के सरकारी नोकरी वाला और शाहें बड़े भरता हो मतलब किसी सरकारी आफिस में लेकिन फ़ले प्राइबिट में लाखों का काम करता उससे नहीं मतलब किस्मान स्रिता को बदल लिए चेंज कर ये कुछ भी करिए सरकार को गाली मत दीजिए हम भी रोधी है लेकिन अपना कुछ करिए हमारा ये मानना है समझ रहे हो ये उत्तर हो गया आपका किन च्प्तर हो गया क्योंकि ये आने वाला है मतलब खतम होने वाला है नहीं ये खतम होने दो इसलिए इसको डाट कर दिए थे मतलब यहां पर तुम्में आए चीज देखो क्या कोई गिंती बार बार रिपीट हो रही है बोलो हा या नहीं क्या कोई गिंती यहां पर बार बार रिपीट हो रही है कोई नहीं दिख रही ना मतलब देखो फोर आया है लेकिन बीच में वान आया है फिर फोर आया फिर टू आया फिर कुछ और आएगा फिर कुछ और आएगा मतलब रिपीट नहीं हो रहा है क्या इसम इस समलो परसार अनुसानी अनावर्ति हो उसमें से यह नंबर अंडरूट दो बहुत ही सही है जिसके कहते है नान-repeating नान-terminating हो मैं बच्चा तो आज मैंने तुम्हें बताया कि कि तरह से अंडरूट दो का मान निकलता है सबको समझ में आया जल्दी से इस class को तुरंद लाइक करो फिर देर ना करो ऐसे मज़ा नहीं आएगी आ जल्दी करो भाई तुरंद फटा फट लाइक करो जल्दी से सभी साथी इस session को तुरंद लाइक करिए उसके बाद फिर हम आगे बढ़ें बहुंच जल्दी करिए चलो बेरी गूड बेरी गूड बहुत अच्छे जो नहीं कमेंट कर पा रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं जो तो सब्सक्राइब करें वो कमेंट कर रहे हैं मुझे पता है क्योंकि मैंने बंद कर रखा है जो आते हैं फोकट में देखके चले जाते हैं ना तो सब्सक्राइब पर ना लाइक करें वो कमेंट नहीं कर पाएंगे तो बच्चा आप भी सब्सक्राइब कर लो आप भी कमेंट करो साहित कुरैसी के कौन सा जानुमर बेज रहे हो तो मिक्षा कुमारी आद देखें भी उप चलो ठीक है तो बच्चा इनको हम मिटाएंगे अब स्क्रीन सार्ट ले लो फट से जल्दी से आपके पास दस सिकेंड का टाइम है इसको मिटाऊंगा जल्दी करो मैं इसको ला रहा हूँ आपके लिए भी गो के रेडी करके चलो अब एक बात बताओ क्या इसी तरह से आप तीन का निकाल लोगे की नहीं अंडरूर तीन कमान निकाल लोगे इस तरह से सभी निकाल लोगे ना फाई का निकाल लोगे की नहीं सभी बोलो हा या नहीं या सिया नो सभी बच्चे बोलो अरबिंद निकाल लोगे ना रभी राज सुरेंद्र सिंग सेलेथ राज नूब नूब नाम है इनका यन डबलू डबलू नहीं है दादा यन डबलू भी नूर लिख लेती तुम तब भी अच्छा लगता इतिहासिक नाम है अब नूब लगा लिया ऐसे से नाम भी आ रहे है ने ने ब्रांड के कोई पंकज रखता है तो उसका बैया रंकज रख लेता है मतलब जिसका कोई मतलब भी न रहे बेटर नीचे उपर सब दिखाई दे रहा है उसके नीचे कुछ था ही नहीं जहां तक दिख रहा था वहीं तक था जहां तक दिख रहा था वहीं तक था उसके नीचे कुछ नहीं था तो आप लोग अब मुझे पता है कि अंडरूर तीन का भी इसी तरह से निकाल लोगे तो बच्चों ये आब का जो question है न exercise 1.3 का question number का उन सा था भई सातमा सातमा खतम होता है देखो पच्चमा कल मैंने बताया था कुछ लोग confused थे तो मैं फिर से बताऊं क्या सिर्फ भाग करना है बस बहुत लंबा सा भाग जाता है कर लोगे न सभी कल मैंने लगाया था इसमें जगा नहीं है बोर्ट थोड़ा छोटा पड़ जाता है फिर आप लोग कोगे फिर गलत होने लगता है ये इतना था कितना था एक बटा सतरा न भाई देखो यहां पे ज़्यादा इसपे तो है नहीं और ये बहुत लंबी भाग जाती है सोला सतरा गिंती में जाती है ये सोला सतरा गिंती में जाती है तो बहुत बड़ा हो जाता है बोर्ड में आता नहीं कर लोगे ना इसको भाग करना है भाग करके लिख देना सोला अंग तक जाएगा बस सोला सतरा अंग तक जाएगा बबुवन पुज्वल बनवारी आर्ट मैंने आपका चैनल आज ही जोईन किया है पहले की कलास देखने के बाद लाइब कलास देख पाऊंगा हाँ बबुवन जी बिल्कुल देख पाऊंगे बच्चा क्या नाम है तुम्हारा आर्ट अजी टाइप का नाम है बई जाओ चलो ठीक है बनवारी चैनल की प्ले लिस्ट में है जो पहले पांच कलास हुई उससे देख लेना तो इसको मैं छोटा करता हूं उपर करता हूं उसके बाद फिर आगे बात करता हूं नेक्स्ट क्विश्चन के बारे में आज आपका 1.3 खतम हो जाएगा एक्सरसाइज 1.3 इंडिंग होने वाला बहिया बच्चा चलो अभी बच्चे कंपई किताब लिये हो कि नहीं देखो यार किताब लेकर पढ़ा करो खाली थमासा नहीं देखा करो चलो तो आब कौन सा बताएं साथ नंबर हो गया आठ नंबर कर लोगे की नहीं कौन सा नंबर कराओं कुश्चन इक्सरसाइज 1.3 इक्सरसाइज 1.3 कौन सा नंबर कराओं बताओ साथ नंबर होगे आठ कर लोगे देखो यार कुश्चन मिठाना पड़ता है यहां पर और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है तो थोड़ा टाइम आपको मनेज करना पड़ेगा क्योंकि आफ लाइन कलासे पढ़ रहे हो लाइब इसमें जो मज़ा है न वो ऐसे मज़ा कहा है देखो बच्चा आठवा में कह रहा है कि परमिय संखाओं पांच बटा साथ और नो बटा ग्यारा के बीच कि तीन अलग अलग परमिय संख्याओं लिखिए अलग अलग तीन संख्याओं पूछ रहा है किसके किसके देखो कुष्टन देखो यहां पर समझो कि कुष्टन समझो भाया कि कुष्टन नमबर अठवा पांच बटा साथ और नो बटा ग्यारा कि पांच बटा साथ और नो बटा ग्यारा कि इनके बीच की तीन परमिय संख्याओं पूछ र तो बच्चा जो बटा साथ इसको तुम भाग करो पहले मुझे बताओ कितना आएगा की सियाम सुन्हल सिंग भाग करके देखो बच्चा तो की इसको भाग करोगे की इतना लगभग अएगा जो की बार-बार रिपीट होगा अब भाग करके देखो 5 में साथ से अब तुम भाग करना जानते हो इतने बड़े लल्लू नहीं हो कि मैं तुम को यह भी बता हुआ पांच में साथ का भाग कैसे करते हैं तुम करके देख लो कितना लगबग आएगा ना प्रिया पटेल आरा समझ में अरुन मिस्रा चलो फटापट लिखे जाओ भाई देखो क्वाल्टी बिल्कुल एचिटी में दिख रहा है ना चलो और यह जो छोटके लल्लू है यह कितना आएंगे भाईया 0.81 लगबग आएंगे इनके उपर बार सबके चुर्की में बार जम गया है बड़े हो गए सब कह रहा है कि इन दोनों के पीच में कोई तीन पर्मिय संख्या लिखिए कितना लिखना है तीन पर्मिय संख्या लिखना है तो बच्चा अगर तुम एक चीज देखो यहां पर ध्यान से वह का है देखो तो अगर हम इसमें इनके सारे नंबर चोढ़ने किनारे वाले यह हम मिलता है जीरो पॉईंट सेबंवन बोलो मिलता है कि नहीं यह बूएट पॉइंट सेबंवन अगर हम इसके नीचे बात करें तो 0.71 के बाद 2 भी तो होगा और ऐसे करके जब यह आगे बढ़ता जाएगा एक बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा तो बच्छा नीचे जब बढ़ते आओगे तो एक समय आएगा जब 0.81 और यह 42 डाट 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 आएगा की नहीं तभी बोलो आएगा की नहीं बोलो यस दुर्गा तिकम खतिक वही तुम्हारा नाम बढ़ा कठीन है मैं नहीं ले सकता हूं माफी चाहता हूं आएगा न तो क्या कह रहा था इन दोनों के बीच म ही इन दोनों के बीच में टीन अलग अलग पर आपकर मिय क्याएं लिखिये इन अलग अलग पर्मिय नहीं आपर्मिय संख्याय लिखिए इरेफनल नंबर रेफनल होता तो हम आराम से कर लेते तो बच्चा तीन अलग-अलग इरेफनल नंबर तुम इसको लिख दो तीनों यह लो हो गया चलो यह तीन अलग-अलग इरेफनल नंबर हो गया समझ गए ना एक चीज और भी यहां पर याद रखना कि किनी भी दौ रजान नमबर के बीच में नन्त यृफनल नमबर होते हैं सब्सक्क्राइब क्या नए मन्यूवरक कि नहीं किनी भी दो पर्मिय संख्याऊं के में अनन्त पर्मी संख्याई होती इसकी गारंटी है यानि दो रेफनल नंबर के बीच में इनफािनाइट रेफनल नंबर ओते हैं कितने होते हैं इनफाइनाइट होते हैं अनन्त होते हैं ज़ा इकसर साइज जी समझ में राजिय drift कि राजु इर्फान साकेत मनोच सब को समझ में आ रहा ना बाबु चलो लिख लो इस बात को अपने दिमाग में बसा लो क्योंकि अगर तुम्हें पढ़ना है तो कमेंट से कोई मतलब नहीं होना चाहिए नहीं पढ़ना है तो जाओ भाड में हाँ समझ गए ना भई मोटा मोटा हमारा यह जबाव है अगर पढ़ना है तो कापी किताब ले करके साम को साथ बजे हमारे साथ लाइप जुड़ो सबसे पहले कलास को लाइक करो और दोस्तों में सेयर करो आपके घर में जितना मोबाइल फोन है कम्प्यूटर लेपटाप जिसमें जिसमें भी चल सकता है सब में वीडियो को चला दो और चला करके आवाज धीमा कर दो सब में और एक में जिसमें तुम पढ़ सको उसमें बैटके पढ़ने लगो ये काम करो तो हम बिल्कुल फ्री में पढ़ाएंगे घर बैटे पढ़फाओगी नौ नंबर कुईश्चन देखो किताब लिए हो ना सभी अचा एक नया कमेंट करके बताओ जो बच्चे किताब लिए है वो पी लिखे कमेंट करें पी मातलब परजेंट बुक और जो नहीं लिए ना वो ए जो जो बुक लिए है पी लिखे पी फार पायरेट कितने लोग बुक लिए हो मैं हर दिन पूछता हूं हमारी कोशिस है तुम हर एक कोई किताब लेके आओ तेली किताब लेके आओ बिना किताब के नहीं देखो इसका मतलब मेरी आवाज सुन पा रहे हो अनुराधा ठीक है कमेंट आ रहा है क्रिफना मिस लबर, अर्पित यादो, अनुप मिसरा, पुस्पा, राहूल सभी बहुत अच्छे बच्चे हमारे इतने सुन्दर बच्चे हमारे है ना इतने अच्छे ना कि पढ़ें भले ना लेकिन चर्टिंग जरूर करेंगे ये चलो तो नाइन नंबर कुश्चन में कहरा बच्चों बताईए कि निम्नलिखित पर्मिय संख्याओं में से कौन कौन संख्याओं सदयों पर्मिय और कौन कौन संख्याओं आ पर्मिय हैं नाइन नंबर कुश्चन एक बार फिर से पढ़ो एकसरसाइज 1.3 एकसरसाइज 1.3 रक्षा 9 के एंसी आरटी गडित कुश्चन नंबर 9 एक बार फिर से पढ़ो तेरह बताईए कि निम्नलिखित संख्याओं में से कौन कौन संख्याओं पर्मिय मिंस रेप्सनल हैं और कौ पढ़ाया हूं ना इतना अगर किसी बर्धा को पढ़ाता बहल गुद्धि को वह भी गड़ित सीख जाता है जो बताओ अंडरूट 3 यह रेफनल है कि ए रेफनल है जो जो कह रहे है रेफनल है वह आर लिखके कमेंट करें और जो जो कह रहे हैं कि यह ए रेफनल है वह आई लिखें चलो जल्दी बताओ विया बाबू नंबर चलदा ना इस्क्रीन पर नोट कर लो संपर कर ले ना बता दिया जाएगा जो भी कहना चाहते हो देखो बच्चा यह अंडर रूट 23 है ना यह 23 बड़ा खतरनाक नंबर है इसकी किसी के साथ सेटिंग नहीं होती है यह क्या है एक प्राइम नंबर है ना एक अभाज्य संख्या है इसका कोई भी मतलब अपना और एक वन है जो सार्वजानी परधान है बाकी इन दोनों को छोड़के इसकी किसी से सेटिंग नहीं होती है मतलब किसी से इसका क्या है मतलब इसका कोई और गुड़नखंड नहीं है ऐसा मानो गडित की बासा में अब मैं सेटिंग का मतलब वो बता रहा वह क्या होती है तो यह इएर हंबर यह आपर मेर नहीं है लिखोंकिना यह आपर में तो जल्दी करो अभी सब्जी लाने जाना है खाना भी बनवाना है अब लोग बनाएंगे तो लोग को लाखी कुछ चीज देना पड़ेगा तभी तो मिलेगा खाने वाने कुछ नहीं तौछ नहीं मिलने वाला है चलो जल्दी खतम करते हैं अगला अगला बताव अंडरूट 225 यह रिफनल है कि ईरिफनल है बच्चा तुमको मैं बहुत बार पढ़ाया हूँ बाबू कि वर्ग याद कर लो इसे दो का वर्ग चार होता है तीन का वर्ग नो होता है पांच का वर्ग 25 होता है 6 37 होता है नो कई 80 होता है वह से 225 किसी का वर्ग होता है पताओ किसका वर्ग है बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुट अनमोल संकेत कुमार ठीक है बहुत अच्छे तो 225 किसका वर्ग है बहुत कोई बता रहा है पटापट बताओ तुरांत बताओ देर ना करो 15 का है न 15 15 में हाँ तो ललुलाल अगर पंदरा का है तो 15 तो रेफिनल नंबर है क्योंकि इसको ऐसे लिख सकते हो जोकि इक्वल है पर्मिये है क्या है ये पर्मिये है कोनों 25 बता रहा है अरे गदे अगर ये 15 का होगा तो 15 का 15 में गुड़ा करने पर आजाएगा ना चलो देखो 15 पच्चे आपको दो मुझे तो गुरुजी पहाड़ वो नहीं आता है पहाड़ वो नहीं आता न तो तुम्हें मैं क्या बताऊं पहाड़ा तो याद कर लो कितने का है 15 का है तो बच्चों इस तरह से अगर यह पंदरा आ गया इसका वर्गमूल तो यह क्या है परमिय है रिपनल है लेकिन कुछ लोग सोच रहे होंगे गुरु जी ये के तो तू पंद्रा निकाल दिया ठेके का नहीं निकाला ऐसे का दुस्मनी रही बचवा देखो इसका दसंबलो में आता चो भी आता पांच से कम आता और चार फे ज़्यादा आता मतलब इसका जो आता चार दसंबलो संथिंग आता दसंबलो में उसका कोई भी वर्गमुल पूर्ल संख्या नहीं मिलती समझ रहे हो न रभी किसन जूट कौन बोल रहा है तुम पढ़ाई करने नहीं आयो तुम तो अपने जिन्दगी से जूट बोल रहे हो दूसरे कि तो बा चला बताओ जिरो पॉइंट तीन साथ नौच यह रेफनल है कि रेफनल है पताओ फुकबित मीना एंजल तभी बताओ अगर आप लोग पोसीज करोगे तो मैथमेटिक से बहुत आसान है जो पच्चे गड़ित में कमजोर है वह पीवीर स्टेडी डाउनलोड करके जीरो लेबल से पढ़ सकते हैं उनका सब कुछ क्लियर हो जाएगा और जो कमजोर नहीं है थोड़ा ताकतवर है ताकतवर मतलब यह नहीं कि तुम मोटे हट्टे तगड़े हो तो तुमको मैथ आएगी जो पढ़ेगा दिमाग का परियो पर जाएगा जो जब अलग टाइम देखोगे तेखो कि यह क्या है रेफनल है कि रेफनल है बच्चा यहां पर तुम्हें एक चीज देखना है लाश्ट में तुम्हें का देखना है लाज्ट में यह ऐसे नहीं होना चाहिए 0.3796 से डाट डाट नहीं होना चाहिए अगर डाट डाट है इसका मतलब यह खतम नहीं है इसका कोई अंत नहीं है तो यह क्या हो जाएगा यह क्या हो जाएगा यह रेफनल हो जाएगा यह